khelo india university games 2024 का समापन हो चुका है और फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ 2024 में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की टीम ने कमाल कर दिया। पहली बार वो विजेता बनी है khelo india university games की। तो फ्रेंड्स ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो exam में आपको इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ये आपके Ravi Sir का वादा है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ khelo india university games के बारे में। तो हमारा पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है khelo india university games 2024 का उद्घाटन समारोह असम के गुवाहाटी के सरुसजाई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित किया गया था। उद्घाटन किया इसका अनुराग सिंह ठाकुर ने, जो कि हमारे देश के केंद्रीय युवा मामले एवं खेल मंत्री हैं। अगर हम बात करें khelo india university games 2024, जिसे कि हम शॉर्ट में बोल सकते हैं KIUG 2024, khelo india university games का चौथा संस्करण होगा जो भारत सरकार की खेलो इंडिया पहल का हिस्सा है। तो फ्रेंड्स आपको ये पता लगा कि जो 2024 में खेला गया है चौथा संस्करण है। उद्देश्य क्या है? खेल संस्कृति को बढ़ावा देना और ज़मीनी स्तर पर खेल प्रतिभाओं को पहचान दिलाना और भारतीय विश्वविद्यालयों में बहु खेल का आयोजन करना। अगर हम बात करें khelo india university games के पिछले तीन संस्करण ओडिशा, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश में आयोजित किए गए थे। बताना चाहता हूं कि जो पहला संस्करण था वो 2020 में आयोजित हुआ ओडिशा में और इसकी विजेता रही थी पंजाब यूनिवर्सिटी। दो उसके बाद जो दूसरा एडिशन था वो 2021-22 में खेला गया कर्नाटक में, विजेता रही जैन यूनिवर्सिटी। 2022-23 में तीसरा संस्करण खेला गया, उत्तर प्रदेश में इसका आयोजन हुआ था और विजेता रही थी पंजाब यूनिवर्सिटी। और जो चौथा हुआ है ये हुआ है 2023-24 में आयोजन हुआ इसका असम में, विजेता रही है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ पे ये देखा कि जो पंजाब यूनिवर्सिटी है ना, ये सबसे ज़्यादा बार विजेता रही है। कितनी बार? दो बार, पहले संस्करण में और जो उसका तीसरा संस्करण हुआ था 2022-23 में। ये आपको ध्यान रखना है। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे ना 2023-24 इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये 2023 में होना था लेकिन हुआ 2024 में है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे मैंने 2023-24 लिखा है। आगे हम देखते हैं, इसका आयोजन हुआ khelo india university games 2024 का 17 फरवरी से लेके 29 फरवरी 2024 तक। मेजबान राज्य इसके सात पूर्वोत्तर भारतीय राज्य थे, याद रखना है। और ये सात राज्य कौन-कौन से? असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, नागालैंड और त्रिपुरा।
और आपको बताना चाहता हूँ इसका शुभंकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो शुभंकर है अष्टलक्ष्मी, ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है शुभंकर से रिलेटेड या बोल सकते हो मैस्कॉट से रिलेटेड। चौथा संस्करण खेला गया है, कुल खेलों का आयोजन हुआ 20 और शीर्ष यूनिवर्सिटी यानी कि विजेता रही है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, कुल इकहत्तर पदक इसने जीते हैं। और फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ कि जो khelo india university games 2024 हुआ है इसमें सबसे सफल महिला एथलीट कौन रही और सबसे सफल पुरुष एथलीट कौन रहे। तो आपको बताना चाहता हूँ उत्कल विश्वविद्यालय की जो तैराक है प्रत्युषा रे, इन्होंने चार स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक जीता और वह इस गेम्स में सबसे सफल महिला एथलीट रही हैं। और वहीं अगर हम बात करें जैन विश्वविद्यालय के तैराक हैं माइकल डिसूजा, इन्होंने चार स्वर्ण पदकों के साथ सबसे सफल पुरुष एथलीट रहे हैं, नाम है माइकल डिसूजा। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अब हम जान लेते हैं khelo india university games के बारे में। तो khelo india university games विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की बहु खेल प्रतियोगिता है जो भारत सरकार द्वारा युवाओं के बीच खेल और फिटनेस को प्रोत्साहित करने के लिए अपनी खेलो इंडिया योजना के तहत आयोजित की जाती है। इस खेल को वर्ष 2020 में शुरू किया गया था। यह गेम्स भारत सरकार की खेलो इंडिया पहल का एक हिस्सा है। मुख्यालय कहाँ पर है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी का, यूनिवर्सिटी गेम्स का या बोल सकते हो khelo india games का, तो वो है नई दिल्ली में। संगठन है खेल एवं युवा मंत्रालय, भारत सरकार। अब हम मेडल टैली देख लेते हैं khelo india university games 2024 का। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, देखो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है ये विजेता रही है और इसको पहला स्थान मिला है और इसने कुल मेडल कितने जीते हैं, 71। फ्रेंड्स ये जो मेडल टैली है ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको ध्यान से समझाता हूँ। मैंने आपको बताया चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी पहले स्थान पे है, कुल इकहत्तर पदक जीते इसने, जिसमें कि फ्रेंड्स बत्तीस है गोल्ड, अठारह सिल्वर और इक्कीस ब्रॉन्ज है। सेकंड स्थान मिला लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी को, कुल इसने बयालीस पदक जीते जिसमें कि है बीस गोल्ड। तीसरा स्थान मिला गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर को, कुल पदक जीते इसने इक्यावन, बारह गोल्ड के साथ। और चौथा है पंजाब यूनिवर्सिटी, इसने चालीस पदक जीते, ठीक है, बारह गोल्ड के साथ चौथा स्थान मिला। और पांचवा स्थान मिला कर्नाटक का जैन यूनिवर्सिटी, जिसने कि कुल पदक जीते 25, 12 गोल्ड के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो आपको टॉप फाइव पता लग गया। और इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये था कि अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा पदक किस मतलब किस यूनिवर्सिटी ने जीते, तो आपका आंसर होगा चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने। कितने जीते, इकहत्तर। और एक क्वेश्चन एग्जाम में और भी पूछा जाता है कि बताओ कि सबसे ज़्यादा गोल्ड किस यूनिवर्सिटी ने जीता, तो आपका आंसर तब भी होगा क्या, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी बत्तीस गोल्ड जीते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है।
तो चलिए अब हम क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, khelo india university games 2024 की पदक तालिका में कौन सा यूनिवर्सिटी शीर्ष पर रही है? राइट आंसर हो जाता है option B, Chandigarh university. Khelo India university games 2024 की पदक तालिका में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है ये पहले स्थान पर रही है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझें। khelo india university games 2024 में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने अपना पहला खिताब जीता। टॉप तीन यूनिवर्सिटी देख लेते हैं। चंडीगढ़ पहले स्थान पे, एलपीयू नंबर टू पे, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी नंबर तीन पर। फिर से बता देता हूँ कि चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने कुल इकहत्तर मेडल जीते हैं, जिसमें कि बत्तीस गोल्ड है। और दूसरा स्थान मिला है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी को, जिसने कि कुल बयालीस पदक जीते हैं। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर ने कुल इक्यावन पदक जीते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे ना फ्रेंड्स आपको एक चीज़ और समझाना चाहता हूँ। देखो, तीसरा स्थान मिला गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को, इसने इक्यावन पदक जीते, लेकिन पदक तो जीते इसने लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी से ज़्यादा हैं, तो तीसरा स्थान क्यों मिला? कभी भी फ्रेंड्स रैंकिंग मिलती है ना, वो हमेशा गोल्ड मेडल के अकॉर्डिंग मिलती है। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हो कि जो एल पी यू है इसने बीस गोल्ड जीते थे, इसलिए इसको दूसरा स्थान मिला। ठीक है, आई होप आपको ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का आयोजन कितने पूर्वोत्तर राज्यों में हुआ? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, सात पूर्वोत्तर राज्यों में khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का आयोजन हुआ। ये सात राज्य हम देख लेते हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, नागालैंड, त्रिपुरा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, चौथा। 2024 में khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का चौथा संस्करण आयोजित हुआ है। अब मैं आपको फ्रेंड्स ये समझाता हूँ चौथे संस्करण के बारे में। चौथा संस्करण 2024 में खेला गया असम में। अगर आपसे पूछा जाए कि khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का पहला संस्करण किस वर्ष आयोजित हुआ था, आप फटाफट से जवाब दोगे 2020 में आयोजित हुआ था। कहाँ पर? ओडिशा में। दूसरा संस्करण 2022 में कर्नाटक में हुआ। तीसरा संस्करण 2023 में उत्तर प्रदेश में और चौथा संस्करण 2024 में कहाँ पर? असम में। आई होप फ्रेंड्स आपको एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट है हमारा question, khelo india university games 2024 का आयोजन कब से कब तक हुआ है? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, 17 से 29 फरवरी 2024 तक। आपको बताना चाहता हूँ khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट है, khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का उद्घाटन किसने किया? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, अनुराग सिंह ठाकुर। अनुराग सिंह ठाकुर ने khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का उद्घाटन किया है।
khelo india university games 2024 का उद्घाटन समारोह गुवाहाटी असम के सरुसजाई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित किया गया था। उद्घाटन किया अनुराग सिंह ठाकुर जी ने, जो कि हमारे देश के केंद्रीय युवा मामले एवं खेल मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, khelo india university games 2024 में कितने खेलों को शामिल किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, 20 खेलों को शामिल किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं ये 20 खेल कौन-कौन से हैं। तीरंदाजी, athletics, badminton, basketball, boxing, football, fencing, hockey, judo, kabaddi, mallakhamb, rugby, shooting, तैराकी, table tennis, tennis, volleyball, weightlifting, कुश्ती और योगासन। ये 20 खेल शामिल किए गए हैं 2024 के khelo india university games में। नेक्स्ट है हमारा question, khelo india university games 2024 में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस यूनिवर्सिटी ने जीते हैं? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने सर्वाधिक इकहत्तर मेडल जीते हैं, बत्तीस गोल्ड, अठारह सिल्वर, इक्कीस ब्रॉन्ज के साथ। दूसरा स्थान मिला एलपीयू को, बयालीस मेडल जीते। तीसरा स्थान मिला गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर को, इक्यावन पदक जीते। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, एग्जाम का मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है ये, khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का शुभंकर क्या है, यानी कि मैस्कॉट पूछा जा रहा है आपसे। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, अष्टलक्ष्मी। नेक्स्ट है हमारा question, khelo india university games का खिताब सबसे ज़्यादा बार किस यूनिवर्सिटी ने जीता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, पंजाब यूनिवर्सिटी ने कुल मिला के दो बार खिताब जीता है। कब कब? 2020 में और 2023 में, मतलब 2022 वाला ना 2023 में आयोजित किया गया था, तो आप बोल सकते हैं 2022-23 वाला और 2020 वाला। अगला क्वेश्चन है, khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन प्रत्येक कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, एक वर्ष के अंतराल पर। नेक्स्ट है, 2020 में khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का पहला संस्करण कहां पर आयोजित किया गया था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, ओडिशा में। ये आपको ध्यान रखना है, 2020 में khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो पहला संस्करण था ओडिशा में खेला गया था। और फ्रेंड्स आपको मैं लिस्ट समझा चुका हूँ कि 2020 में पहला हुआ ओडिशा में, पंजाब यूनिवर्सिटी इसकी विजेता रही थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट हो गई है। अब आपके लिए क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। और लास्ट में आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आपको ना आपकी Ravi Sir की जो eBOOK है current affairs की और जीके की, वो आप कैसे बाय कर सकते हो। ठीक है, मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में भी मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो पहले आप ना क्वेश्चन का टेस्ट लगा लीजिए, आप इसका आंसर ना कॉमेंट बॉक्स में देना है। तो हमारा क्वेश्चन है, khelo इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 की पदक तालिका में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष पर रही है? चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है।
फ्रेंड्स, ये वीडियो होगी कंप्लीट। और आपको बताना चाहता हूँ कि आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। इस वेबसाइट पे जाके आप Ravi Sir की बुक को बाय कर सकते हो, ठीक है। तो और आपको बताना चाहता हूँ mobile application Ravi study I Q G के नाम से, यहाँ पे आप क्विज़ लगा सकते हो जीके का और करंट अफेयर का, ठीक है। पहले हम बात करते हैं वेबसाइट की। यहाँ पे आपको current affairs की बुक मिल जाती है, Polity, Geography, History, GK की eBook मिल जाती है। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो अपने Ravi Sir की eBOOK के द्वारा। बेस्ट कंटेंट रखा है आपके Ravi Sir ने अपनी ई बुक्स में, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इस वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पे आपको हमारी पाँच हज़ार जी के वाली जो eBOOK है, ठीक है, ग्यारह हज़ार जी के वाली eBOOK और साथ में ही पच्चीस हज़ार जी के वाली eBOOK मिल जाती है। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो अपने Ravi Sir की eBOOK के द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, किस exam की आप तैयारी कर रहे हो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो ज़रूर लेकर आऊँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.